हाँ दिया दो बज गए क्या? देखिए देवर जी आते ही होंगे।
टीवी सीरियल्स की हर खबर देगा देश का देवर।
दिल्ली के सबसे हाई प्रोफाइल माने जाने वाली जगह विजय चौक पर अचानक एक नील गाय दौड़ती हुई नजर आई। नील गाय दौड़ते दौड़ते बीच सड़क पर आई, जिसके बाद ट्रैफिक भी धीमा हो गया। इस नील गाय ने विजय चौक पर मौजूद एक पीसीआर वैन को भी टक्कर मार दी। इसके बाद नील गाय आसपास के इलाकों में दौड़ती रही, लेकिन इसे काबू करने में कई घंटों तक यहां पर कोई नहीं पहुंचा। अब बड़ा सवाल यहां पर यह है कि संसद भवन के आसपास का वो इलाका जहां परिंदा भी पर नहीं मार सकता है, वहां ये नील गाय आखिर कैसे पहुंच गई। इस नील गाय के हाई सिक्योरिटी जोन में पहुंचने के बाद यहां की सुरक्षा व्यवस्था पर भी सवाल उठ रहे हैं। और हमारे संवाददाता अमित पांडे ने इस जगह का जायजा लिया। क्या बता रहे हैं अमित, ये भी सुनिए।
इस वक्त हम मौजूद हैं संसद भवन के ठीक पास यहाँ पर और बेहद अहम इलाका है ये दिल्ली का। यहाँ पर नॉर्थ ब्लॉक, साउथ ब्लॉक और तमाम अहम यहाँ पर भारत सरकार के यहाँ पर प्रतिष्ठान हैं यहाँ पर और कई इमारतें हैं, लेकिन एक अलग नज़ारा यहाँ पर देखने को मिला है और सुबह से ही नील गाय यहाँ पर आई हुई है और यहाँ पर इस तरीके से जो ठीक संसद भवन और नॉर्थ ब्लॉक के सामने का जो गार्डन है, जो बगीचा है, वहाँ पर ये बैठी हुई है। नील गाय एक पर्यावरण विशेषज्ञों की दृष्टि में एक नील गाय एक बेहद अहम जानवर है और उसको उसको एक प्रोटेक्टेड एनिमल की श्रेणी में रखा जाता है। फिलहाल सुबह से ही इस नील गाय ने लोगों के नाक में यहाँ पर दम कर रखा है। करीब तीन से चार घंटे हो चुके हैं यहाँ पर। कुछ गाड़ियों को इसने नुकसान भी पहुंचाया है। दिल्ली पुलिस की पीसीआर वैन भी यहाँ पर आई, लेकिन अभी तक इस पर इस नीलगाय को को काबू में नहीं पे नहीं पाया जा सका है। हालांकि इस वक्त इस वक्त ये नीलगाय यहाँ पर बैठी है, लेकिन लेकिन इस इस नीलगाय ने यहाँ पर नुकसान यहाँ पर पहुँचा है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कुछ अलग-अलग लोग यहाँ पर जमा हुए हैं, मीडिया के लोग यहाँ पर जमा हैं, वहाँ पर वन विभाग के लोग हैं और वहाँ पर दिल्ली पुलिस के लोग हैं। कुल मिलाकर इंतज़ार है इंतज़ार है स्पेशलिस्ट लोगों की, विशेषज्ञों की टीम का, जिसमें वन विभाग के लोग हैं, जिसमें वाइल्ड लाइफ के लोग हैं और जिसमें प्रशासन के लोग हैं, वो आएँ और यहाँ पर नील गाय को पकड़ें और ले जाएं। लेकिन फ़िलहाल हकीकत यही है कि इस इस वन्य जीव प्राणी ने यहाँ पर तमाम एजेंसियों को सर एक, एक, तमाम एजेंसियों के लिए ये सरदर्द बन गई है और चुनौती इनके सामने यही है कि आखिरकार इन इस प्राणी को, इस वन्य जीव को कैसे यहाँ से निकाला जाए। कैमरा पर्सन नकुल के साथ अमित पांडे, दिल्ली, ibn7.